हेलो दोस्तों आप सब लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल हेल्फ वीडियोस में बहुत-बहुत स्वागते हैं दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं बाइक के बारे में जिना दोस्तों आप ब्यासिक्स बाइक के बारे में आपको कौन से खरीदनी चाहिए कौन सी अच्छी है कौन सी नहीं दोस्तों किसे खरीदे यानिकि आज मैं आपको इन दोनों कर बताऊंगा इसमें से कौन सी अच्छी कौन सी सथी है और किसमें आपको क्या benefit मिलने वाले दोस्तों दोनों बाइक के बारे में आज मैं आपको पूरी डेटेल्स वीडियो में देने वाला हूं दोस्तों बने रहे हमारी वीडियो में अगर आपने भी तक हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं कहें तो पिलिश चैनल को सब्स्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना दोस्ता आपको देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पर यहां पर आप इस यह हैं बजाज की CT100 और इधर high teaching के बारे में दोस्तों पूरा बताए हो इस वीडियो में अभी आप इस वीडियो को लाजा तक देखना आप नीचे बारे में बात करते हैं सबसे पहले मैं आपको इंजन के बारे में बsentादो जो बजाज में आपको दोस्तों मिलता हैं 2 बजास City100 में ताकत के लिए 102 cC का फोर-इस्ट्रोक सिंगल सिलेंडर इलक्टोनिक इंजेक्शन इंजन दिया गया है और दोस्तों साथी-साथ यह में बताएं तो हीरो अच्व डिलक्स में 97.2 cc एयर कूल्ड फोर स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर ओए सी इंजन दिया गया है यानि कि दोस्तों जो बजासीटी हंड्रेड़ में 102 cc है और हीरो में 97 cc है अब आप देख सकते हैं किसी में ज्यादा है कौन से आपके लिए बैटर है अब दोनों की परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो बजासीटी हंड्रेड का इंजो इंजने दोस्तों वह 7500 rpm पर 7.9 ps की मैक्सिमम ताकत और 1500 rpm पर 8.34 nm का पीक टोर्क जेनरेट करता है दोस्तों बात करें हीरो एच्व डिलक्स की तो इसका जो इंजने वह 8000 rpm पर 8.24 ब्हम की पावर और 5000 rpm पर 8.05 नचश पैदा करता है अब आप देख सकते हैं दोस्तों दोनों में कौन बेटर है कौन नहीं दोस्तों जो इसमें बजाज है ऑंदोस्तों वह इसमें यह इसमें भी बजाज उपर यह बजाज ज्यादा आपके काम कर रहा है और दुस्तों ट्र तो उसमें 4-speed gearbox दिया गया है यानि कि आप इसमें देख सकते हैं उसमें 4-speed gearbox से सब्सक्राइब लगते हैं और इसमें 4-speed gearbox दिया गया है बस अब बात करते हैं दोस्तों suspension की दोनों में suspension की बात करें तो हम जो बजाज दोस्तों में CT 100 के front में 125 mm travel hydraulic telescopic suspension दिया है वहीं इसके रियर में 110 mm wheel travel suspension दिया गया है अब बात करें hero hf deluxe की तो इसमें दोस्तों telescopic hydraulic shock absorber front suspension मिलता है वहीं इसके रियर में swing arm के साथ two stage adjustable rear suspension दिया गया है अब आप देख सकते हैं दोस्तों किसमें यहां भी benefit किसमें हो रहा है आप अंदाजा लगा सकते हैं यह बजाज की दोस्तों यहां पे भी सही है बजाज CT 100 इसमें भी अच्छी है अब बात करते हैं ब्रेक की ब्रेक के बारे में बात करें तो %1000 City 100 नरेकर 118 मी दरभ ड्रम दया गया है वहीं इसके रियर में 110 मीलीमटर का ड्रम दिया गया है सुरक्षा के लिए इसके में सी बीयसीचर दिया गया है दूस्त-आप देख सकते हैं κάlebri एड्ट कर दिया गया है में 130 mm का दिया गया और इस वहिं इसमें 130 mm का रियर रंबडantically is दोस्तो इसमें यहां तो ब्रेक में थोझे दिया गया है और दोनों में ब्रेक का सही अब बात करते हैं हम दोस्तों नीचे आ जाते हैं dimension की dimension की बात गरें तो दोस्तों जो बजा City 100 ES और City 100 KS LOA variant की लंबाई 1945 mm है जबकि बजा City 100 KS spook variant की लंबाई 1955 mm है वहीं बजा City 100 ES की चोड़ाई 752 mm है और बजा City 100 KS variant की चोड़ाई 752 mm है बजा सीटी हंड्रेट की ऊंचाई 1072 mm है वील बैस 1235 mm है इसका ग्राउन किलियरंस 174 mm है अब बात करतें दोस्तों हिरो की हीरो एचेफ डिलक्स की जो लंबाई ये दोस्तों वह 1965 mm है चोड़ाई 720 mm है और ऊंचाई 1045 mm है इसका वील बैस 1235 mm है इसका ग्राउण के लिए 165 mm है यानि कि दोस्तों जो यह इसमें डायमेंशन की बात करें तो उसमें भी बजाज की CT 100 का ज्यादा है Hero Hf Deluxe के मुकाबले है इसका कम है और बजाज वाली का ज्यादा है दोस्तों अब हम कीमत की बात करें दोनों की तो दोस्तों जो बजाज की CT 100 ES की शुरुआती दिल्ली एक्स शोरूम कीमत है दोस्तों मैं आपको दिल्ली की बता रहा हूँ 12,790 रुपे हैं जो 50,470 रुपे तक चली जाती है और दोस्तों Hero HF Deluxe की बात करें तो दिल्ली एक्स शोरूम कीमत इसकी 49,000 रुपे हैं जो 57,300 रुपे तक चली जाती है अब आप दोस्तों अंदजा लगा सकते हैं कौन सी इसमें यहां भी बैटर है दोस्तों जो बजाज की CT 100 रहे वो बहुत कम हैं इसके मुकाबले वो 50,000 से भी नीचे हैं और दोस्तों जो यह है doach 11 शैजार तक चली जाती है वो 50,000 जा रही है कीमत में दोस्तों दोनंगे फरक और दोस्तों दोंगों में जो पिचरस मिल रहे है उसमें बजाज वालीमें ज्यादा मिल रहे हैं बजाज में फिचर ज्यादा है और दोस्तों look आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कौ कर देना साथ ये साथ बैल आकन को प्रेस कर देना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे धन्यवाद दोस्तों